हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। तो जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बोला था कि जो हमारा ये class 9th का हिंदी का question paper है morning shift का, इसका सॉल्यूशन मैं आपको कराऊंगा। तो इसीलिए आज के इस वीडियो में हम इस question paper का सॉल्यूशन करेंगे, यानी कि सभी क्वेश्चंस के आंसर को करने वाले हैं हम आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए आपका इस question paper में पहला खंड क था, तो इसका जो ये फर्स्ट क्वेश्चन था ये गद्यांश वाला था। तो सबसे पहले आपको ये जो पूरा गद्यांश आप देख रहे हैं इसे सबसे पहले आपको ध्यान से पढ़ना था। ये गद्यांश आपका यहाँ तक था, ठीक है। तो अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि रंगोली की पवित्रता के पीछे मुख्य कारण निहित है। तो हमें ये चार ऑप्शंस दिए गए थे, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा राइट था। तो देखिए रंगोली की पवित्रता के पीछे मुख्य कारण जो है वो हमारा एक तो ये हो जाएगा लोगों की आस्था विश्वास, यानी कि फर्स्ट हमारा ये राइट है ऑप्शन, और एक ये हो जाएगा भारतीय सांस्कृतिक विरासत, यानी कि थर्ड। तो फर्स्ट और थर्ड ये दोनों हमारे राइट ऑप्शन थे, ठीक है। तो इसीलिए फर्स्ट और थर्ड जो है ये हमें ग ऑप्शन में दिया हुआ है। देखिए कथन एक व तीन सही है, तो इसीलिए ये फर्स्ट क्वेश्चन का हमारा ये ग वाला ऑप्शन राइट था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद देखिए नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, इसमें क्या पूछा गया था कि रंगोलियां आमतौर पर कहाँ बनाई जाती हैं। तो अगर आपने जो गद्यांश है उसको ध्यान से पढ़ा होगा तो इन सारे जो क्वेश्चन है इनके आंसर आपके गलत नहीं गए होंगे। तो ये जो सेकंड क्वेश्चन है इसका हमारा ये क वाला ऑप्शन राइट था, घर के प्रवेश या दहलीज पर, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन का क ऑप्शन राइट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट ये जो थर्ड क्वेश्चन है इसमें हमसे पूछा गया था कि रंगोली को मुख्यतः किस रचनात्मक खूबी के कारण जाना जाता है। तो रंगोली को मापक धागे कुंची के बिना खुले हाथ से बनाया जाता है, यानी कि ये ग वाला ऑप्शन हमारा राइट था थर्ड क्वेश्चन का, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट ये जो फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, ये आप देख सकते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन में पूछा था कि रंगोली के विभिन्न रूपों एवं विविधता से क्या अभिप्राय है। तो अलग-अलग राज्यों में भिन्न स्वरूप, ये हमारा राइट ऑप्शन था फोर्थ क्वेश्चन का, ठीक है, यानी कि ख ऑप्शन राइट है फोर्थ का। इसके बाद नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन जो है ये आप देख सकते हैं, ये हमारा कथन जो है यानी कि कथन और कारण वाला क्वेश्चन है। तो ये जो हमारा फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है इसका ये ग वाला ऑप्शन हमारा राइट था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट हो गया। सेकंड क्वेश्चन हमारा पद्यांश वाला था। तो सबसे पहले आपको ये जो पूरा पद्यांश है इसे ध्यान से पढ़ना था। इसके बेस पे ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन, क्या पूछा गया था कि इस कविता में केंद्रीय भाव हेतु दिए गए कथनों को पढ़कर सबसे सही विकल्प चुनिए। तो इसमें हमारा ये जो है फर्स्ट वाला ये रॉन्ग था, इसके अलावा ये सेकंड वाला भी रॉन्ग था, ये थर्ड वाला हमारा राइट था और फोर्थ वाला भी रॉन्ग था। तो इसीलिए देखिए हमारा ये ग ऑप्शन में दिया हुआ है कि कथन तीन सही है, तो इसीलिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का ये ग वाला ऑप्शन राइट था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि कवि के अनुसार एक भी अंकुर कहाँ नहीं फूटा, तो बंजर धरती पर, यानी कि ख वाला ऑप्शन हमारा राइट था सेकंड क्वेश्चन का। इसके बाद जो ये थर्ड क्वेश्चन है इसका ये घ वाला ऑप्शन हमारा राइट था, और इसी तरह से ये जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है इसका ये ख वाला ऑप्शन राइट था। इसके बाद ये जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है इसका हमारा ये रहा क वाला ऑप्शन राइट था, कथन फोर सही है। ठीक है, तो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन का क ऑप्शन राइट था। इसके बाद हमारा इसी में देखिए अथवा में भी हमें दिया गया था, यानी कि ऊपर वाला जो पद्यांश है वो अगर आप नहीं करना चाहते थे तो आप ये नीचे वाला पद्यांश भी कर सकते थे, दोनों में से कोई एक आपको करना था। तो देखिए इसमें हमारा ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका हमारा ये घ वाला ऑप्शन राइट था, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, और इसके बाद इसका ये जो सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन का हमारा ये ख वाला ऑप्शन राइट था, और ये जो थर्ड क्वेश्चन है इसका क ऑप्शन राइट था। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन का हमारा इसका भी क ऑप्शन ही राइट था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट, और ये देखिए फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन, इसमें हमसे पूछा गया था, ये हमारा कथन और कारण वाला क्वेश्चन था, तो इसका भी ये ग वाला ऑप्शन हमारा राइट था। ठीक है, इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर थ्री है, यहाँ से व्याकरण वाला खंड स्टार्ट हो गया, यानी कि खंड ख। ठीक है, और एक बात और कि जितने भी क्वेश्चंस के आंसर आपके सही जा रहे हैं, यानी कि आपने इसमें से कितने आंसर सही किए हैं, कितने आपके गलत गए हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपके कितने मार्क्स बन जाएंगे अप्रॉक्स। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का ये जो फर्स्ट पार्ट है इसका हमारा, इसमें पूछा था कि पराधीन शब्द में उपसर्ग एवं मूल शब्द है, तो पराधीन शब्द में हमारा पर जो है ये उपसर्ग है और अधीन मूल शब्द है, इसीलिए फर्स्ट का ये ग वाला ऑप्शन हमारा राइट था। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है इसमें पूछा गया था कि दुष्कर्म शब्द में उपसर्ग है, तो दुष्कर्म में हमारा दुष ये वाला उपसर्ग है, तो इसीलिए सेकंड का ख ऑप्शन हमारा राइट था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, तो थर्ड क्वेश्चन का हमारा इसमें पूछा था कि सम्मानित शब्द में प्रत्यय है, तो सम्मानित में हमारा सम्मान हो जाएगा मूल शब्द और इत हो जाएगा प्रत्यय। ठीक है, तो इसीलिए थर्ड का ख ऑप्शन हमारा राइट था। इसके बाद नेक्स्ट जो फोर्थ क्वेश्चन है इसका ये देखिए ग वाला ऑप्शन ये राइट था। ठीक है, इसके बाद जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, तो फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन का हमारा ये घ वाला ऑप्शन राइट था। हालांकि इसमें पांच क्वेश्चंस दिए गए थे, लेकिन हमें कोई चार करने थे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि इन्हीं चार के उत्तर दीजिए, तो इसीलिए मैंने आपको पांचों बता दिया है, लेकिन आपको कोई चार के आंसर करने थे एग्जाम में, ठीक है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, तो क्वेश्चन नंबर फोर में ये जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है इसमें हमें ये मिलान करना था, तो इस फर्स्ट का ये जो घ वाला ऑप्शन है ये हमारा राइट था, ठीक है। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है, ये सेकंड क्वेश्चन का हमारा ये ख वाला ऑप्शन राइट था। और इसके बाद जो ये थर्ड क्वेश्चन है इसका ग ऑप्शन राइट था, ठीक है। और इसी तरह से ये सारे समास वाले क्वेश्चंस थे। इसी तरह से जो ये फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है इसका ये ख ऑप्शन राइट था, और फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन जो है इसका क ऑप्शन राइट था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर के सारे पार्ट्स कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फोर में भी पांच में से हमें किन्हीं चार के आंसर करने थे, ये देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा स्टार्ट हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव ये हमारा अर्थ के आधार पर वाक्य भेद वाले इसमें क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो देखिए फर्स्ट हमारा क्या था, तुम आज घर जाओ, अर्थ के आधार पर वाक्य भेद बताइए। तो ये हमारा क्या है, आज्ञावाचक है, तो इसीलिए फर्स्ट का ये घ ऑप्शन राइट था। मैंने आपको समास, अर्थ के आधार पर वाक्य भेद, अलंकार, उपसर्ग प्रत्यय, ये सब बहुत अच्छे समझा दिया था जब मैं आपको सैंपल पेपर सॉल्व करा रहा था हिंदी का, उस वाले वीडियो में। उस वीडियो में मैंने आपको सारे टॉपिक्स को अच्छे समझा दिया था, तो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का मैंने आपको बता दिया कि ये हमारा घ वाला ऑप्शन राइट था। इसके बाद जो ये सेकंड क्वेश्चन है इसका हमारा ये ख वाला ऑप्शन राइट था, इच्छावाचक, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है इसका हमारा ये ग वाला ऑप्शन राइट था। और इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर फोर है इसका ये ख ऑप्शन राइट था हमारा, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसका हमारा ये घ वाला ऑप्शन राइट था, शायद यह काम हो जाए। इसमें हमें बताना था संदेहवाचक वाक्य का उदाहरण, तो ये हमारा हो जाएगा शायद यह काम हो जाए, ठीक है। तो इसीलिए फिफ्थ का हमारा ये घ ऑप्शन राइट था। इसके बाद हमारा next question number six start हो जाता है। तो इसमें हमसे जो अलंकार है, अलंकार पे आधारित क्वेश्चंस पूछे गए थे और इसमें भी किन्हीं चार क्वेश्चंस के आंसर करने थे पांच में से। तो देखिए फर्स्ट हमारा ये रहा क्वेश्चन, इसमें पूछा गया था कि कालिंदी कूल कदम की डारन प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। तो इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार, ठीक है। तो इसीलिए जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसका फर्स्ट क्वेश्चन का हमारा ये ग वाला ऑप्शन राइट था।
इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसका हमारा ये ख ऑप्शन राइट था, ठीक है। और इसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है, इसका ये क वाला ऑप्शन हमारा राइट था। इसी तरह से नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, क्वेश्चन नंबर फोर का ये ख ऑप्शन राइट था और क्वेश्चन नंबर फाइव का ये घ वाला ऑप्शन राइट था, ठीक है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर सेवन है, यहाँ से हमारा खंड ग पाठ्य पुस्तक वाले क्वेश्चंस इसमें स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। जो आपके पास बुक है उस बुक के क्वेश्चंस इसमें हमसे पूछे गए थे। तो सबसे पहले ये हमें एक गद्यांश दिया गया था, इसको हमें ध्यान से पढ़ना था और इसके बेस पे ये देखिए क्वेश्चंस पूछे गए थे। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर सेवन में फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था कि पंचतंत्र से आप क्या समझते हैं। तो नीति विषयक कथाओं पर आधारित पुस्तक, यानी कि क ऑप्शन हमारा राइट था फर्स्ट का। और सेकंड में क्या है, सेकंड में पूछा था कि महादेवी वर्मा बचपन में चारपाई के नीचे क्यों जा छिपी थी, तो मौलवी के डर के कारण, यानी कि सेकंड का ये ख वाला ऑप्शन हमारा राइट था, ठीक है। इसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है, ये देखिए थर्ड क्वेश्चन, इसका ये ग वाला ऑप्शन राइट था और ये जो फोर्थ क्वेश्चन है, इस फोर्थ का हमारा ये ख ऑप्शन राइट था। और इसके बाद नेक्स्ट ये जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, इसका ये ग ऑप्शन राइट था, ठीक है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर एट स्टार्ट हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर एट में देखिए क्या कहा गया है कि गद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित दो बहुविकल्पी प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखिए। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है कि प्रेमचंद के फटे जूते पाठ में टीले शब्द से अभिप्राय है। तो टीले शब्द से क्या अभिप्राय है? बड़ी बड़ी समस्याएं, ठीक है। तो इसीलिए फर्स्ट का ये घ ऑप्शन हमारा राइट था। इसके बाद जो इसमें सेकंड क्वेश्चन है, इसमें पूछा था कि लेखिका महादेवी वर्मा की माताजी सवेरे के समय किसके पद विशेष रूप से गाती थी? तो वो जो है मीरा के पद विशेष रूप से गाती थी, तो इसीलिए सेकंड का हमारा ये ख ऑप्शन राइट था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए हमें ये एक पद्यांश दिया गया है, इस पद्यांश को सबसे पहले ध्यान से पढ़ना था और इसके बेस पे देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि प्रस्तुत कविता में कवि को पृथ्वी कैसी दिखाई दे रही है। तो कवि को पृथ्वी जो है वो रोमांचित सी दिखाई दे रही है, तो इसीलिए फर्स्ट का ये ग ऑप्शन हमारा राइट था। इसके बाद सेकंड में क्या पूछा था कि खेतों में खड़ी फसल में कवि को क्या परिवर्तन दिखाई दिया। तो कवि को जो है फसल पककर तैयार हो गई, ये परिवर्तन दिखाई दिया, तो इसीलिए सेकंड का ये ख ऑप्शन हमारा राइट था।
इसके बाद नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन। तो थर्ड क्वेश्चन का हमारा ये ग ऑप्शन राइट था और जो ये फोर्थ क्वेश्चन है इसका क ऑप्शन राइट था। इसी तरह से नेक्स्ट जो हमारा फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है इसका ये ख वाला ऑप्शन राइट था, ठीक है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर जो है टेन ये स्टार्ट हो गया। तो क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया था कि कवि कैदी और कोकिला कविता में कोयल के अर्धरात्रि में चीखने का कारण मानता है। तो क्या कारण मानता है? दावानल की ज्वालाएं। तो इसीलिए फर्स्ट का हमारा ये ख वाला ऑप्शन राइट था। और इसके बाद जो ये सेकंड क्वेश्चन है इसका ये ग वाला ऑप्शन हमारा राइट था। इसमें पूछा था कि ग्राम श्री कविता में कवि ने किस ऋतु का वर्णन किया है? तो वसंत ऋतु का वर्णन किया है। तो इसीलिए हमारा सेकंड का ये ग ऑप्शन राइट था। आप जब इस कविता को पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि वसंत ऋतु का वर्णन किया है कविता में, ठीक है। तो इसीलिए हमारा सेकंड का ये ग ऑप्शन राइट था। इसके बाद हमारा नेक्स्ट खंड घ स्टार्ट हो जाता है। तो खंड घ जो है इसमें जितने भी क्वेश्चंस है वे सारे लॉन्ग आंसर वाले हैं। तो हो सके तो मैं इनके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा और उसमें मैं आपको इनके आंसर करा दूंगा, नहीं तो आपने फिर भी कर ही लिया होगा इनके आंसर, ठीक है। जो एमसीक्यू वाले थे वो सारे मैंने आपको आंसर करा दिए हैं। तो इनमें से कितने आंसर आपके सही गए हैं, कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कर देना ताकि उन्हें भी इससे बेनिफिट मिले। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।